यह बदलाव 10 वर्षों का नहीं, बल्कि 20 वर्षों का है। क्रिकेट की कुछ बातें जिनसे शायद हर एक क्रिकेट प्रशंसक सहमत होगा। वो यह है कि 2000 2009 10 के द्वार का क्रिकेट और 2012 2020 के द्वार के क्रिकेट के बीच ज़मीन आसमान का अंतर हो चुका है। कई कारण हैं, जैसे वन। पहले क्रिकेट में सब कुछ धीमा था, सिवाय गेंदबाजों की। गेंद की स्पीड के या यूँ कहे, उस समय क्रिकेट में इतनी ज़्यादा चमक धमक नहीं थी, परंतु आज का क्रिकेट तेज, रंगारंग और कहीं ना कहीं पैसों के इर्द गिर्द खेला जाता है। टू, दो हज़ार दो हज़ार नौ then का दौर एक ऐसा दौर था जब सारी की सारी टीमों में क्रिकेट इतिहास के महानतम खिलाड़ी थे, चाहे आप किसी भी टीम का उदाहरण ले लें, हर टीम में लेजेंड खिलाड़ी यों की भरमार थी। पर आज ऐसा नहीं है। आज बहुत टीमों में बहुत कम महानतम खिलाड़ी देखने को मिलते हैं। एक उदाहरण से समझाता हूँ। उस दौर में टीम इंडिया कुछ इस प्रकार थी। सचिन, सहवाग, गांगुली, द्रविड़, लक्ष्मण, कुंबले, हरभजन, जहीर, युवराज, ऊपर दिए नौ नाम, जो भारतीय क्रिकेट इतिहास के महानतम खिलाड़ियों में से एक हैं। यकीन मानिए, उनमें से सात आठ खिलाड़ी एक ही साथ, एक ही समय, एक ही एकादश में खेलते थे। अब समझने वाली बात है कि 11 में से सात आठ खिलाड़ी आपके महानतम खेल रहे हैं, जबकि आज के समय में कुछ अलग है। और यदि आज के समय में भारतीय क्रिकेट टीम की महानतम खिलाड़ियों की श्रेणी बनाएँ तो उसमें विराट कोहली, रोहित शर्मा और बस, लिस्ट खत्म। थ्री, उस दौर के खिलाड़ियों के बीच एक सच्ची मित्रता होती थी, जबकि आज के दौर में एक ही टीम के दो खिलाड़ी एक दूसरे के प्रतिद्वंदी नज़र आते हैं। उस दौर के खिलाड़ी सचिन, युवराज सहवाग और भी अन्य खिलाड़ी आज भी कई मौकों पर एक साथ नज़र आ जाते हैं। यहाँ तक कि अपने पारिवारिक कार्यक्रमों में भी साथ साथ चले जाते हैं। यह उनकी मित्रता दर्शाती है। जबकि आज के खिलाड़ियों के बीच ऐसी भावना आ गई कि वह पास पास बैठना भी नहीं चाहते हैं। हम सबको पता है कि आए दिन विराट और रोहित के बीच कुछ ना कुछ नई कंट्रोवर्सी आ ही जाती है। इतनी ज़्यादा प्रतिद्वंदिता कि सोशल मीडिया पर एक दूसरे को फॉलो भी नहीं करते। फोर, आजकल देखा जाता है कि क्रिकेट में खिलाड़ियों की पत्नियों की भागीदारी काफ़ी ज़्यादा हो गई है। अरे भाई, शादीशुदा तो वो खिलाड़ी भी थे। ब फाइव, और आखिर में रही सही कसर आईपीएल ने पूरी कर दी। आजकल देखा जाता है कि टीम इंडिया का तो कोई फ़ैन है ही नहीं, सारे के सारे बंटे हुए हैं। कोई कहता है कि मैं विराट का फ़ैन तो कोई कहता है मैं रोहित का फ़ैन। एक समय था जब सिर्फ़ टीम इंडिया के फ़ैन हुआ करते थे। कभी कभी तो मैं स्वयं को बदकिस्मत समझता हूँ कि मैं 2000 से लेकर 2009 10 के बीच का क्रिकेट क्यों नहीं देख पाया। लेकिन उस दौर के लगभग हर मैच की हाईलाइट में अब तक कई बार देख चुका हूँ। कई ऐसे मैच जिनके हाईलाइट तो मैं 10 बार भी देख चुका हूँ। ऑल उम्मीद करता हूँ कि यह बदलाव तो आपने भी देखा होगा।